आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam की परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में धान के बाद किस फसल का रोपित क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो हमारे छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। यहाँ पर धान का उत्पादन ठीक-ठाक होता है, लेकिन भारत के अन्य राज्यों की तुलना में अगर हम लोग देखें तो धान का उत्पादन उतना अधिक नहीं होता है। लेकिन छत्तीसगढ़ का जो मध्य वाला भाग है ना, वहाँ धान का बहुत अधिक उत्पादन होता है, इसीलिए उसको जो है धान का कटोरा कहा जाता है। तो धान के बाद हमारे छत्तीसगढ़ में जो दूसरा फसल जो सर्वाधिक रोपित क्षेत्र है वो है मक्का। ध्यान रखेंगे, दूसरा फसल कौन है? मक्का। सॉरी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चंस को थोड़ा सा घुमा दिया है। बस्तर क्षेत्र, अब बस्तर क्षेत्र में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती है? तो एक है अबुझमाड़िया जनजाति। अबुझमाड़िया जनजाति जो कि नारायणपुर क्षेत्र में निवास करती है, और नारायणपुर क्षेत्र हो या पूरा का पूरा बस्तर संभाग हो, वो, वो बस्तर क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। तो जो अबुझमाड़िया जनजाति है उनके द्वारा जो स्थानांतरित कृषि किया जाता है उसको कहते हैं पेद्दा। इसका आंसर होगा पेद्दा। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य में रिजर्व वन का प्रतिशत कितना है? छत्तीसगढ़ राज्य में रिजर्व वन का प्रतिशत आप लोगों को बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? रिजर्व वन कितना है भाई? तिरालीस दशमलव तेरह प्रतिशत। कितना? तिरालीस दशमलव तेरह प्रतिशत हमारे छत्तीसगढ़ में रिजर्व मतलब कि आरक्षित वन का क्षेत्रफल प्रतिशत में तिरालीस दशमलव तेरह प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत क्षेत्र वन आच्छादित हैं? सीधा सीधा ये पूछ रहा है कि हमारा छत्तीसगढ़ में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र पाया जाता है। तो ये लगभग लगभग चौवालीस दशमलव दो प्रतिशत, पूरा पूरा अगर हम लोग देखें तो चौवालीस दशमलव इक्कीस प्रतिशत कुछ होता है। इसको हम लोग चौवालीस दशमलव दो प्रतिशत भी बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, चावल विकास योजना, अंग्रेजी में इसको बोलेंगे मतलब शॉर्टकट में आईसीडीपी, आईसीडीपी। तो इसका जो मुख्य उद्देश्य क्या है, चावल विकास योजना, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है ये आपको बताना है। तो देखो, धान के उत्पादन को बढ़ाना, चावल के विभिन्न प्रकारों पर शोध करना, धान की कृषि हेतु भूमि तैयार उपलब्ध कराना। तो यहाँ से ना देखो, केवल यही इसका मुख्य उद्देश्य है, धान के उत्पादन को बढ़ाना, बाकी इनसे कोई लेना देना नहीं है। हालांकि ये भी जो है हिस्सा है, लेकिन यहाँ पर जो है केवल और केवल धान के उत्पादन को बढ़ाने में ध्यान दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, माड़िन नदी कहाँ प्रवाहित होती है? माड़िन नदी ये कहाँ प्रवाहित होती है ये आप लोगों को बताना है। माड़िन नदी तो ये भाई नारायणपुर में प्रवाहित होती है माड़िन नदी। इस तरह के ना छोटी-छोटी चीज़ें भी अक्सर पूछी जाती है, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे। ये सब आपको कहाँ से जानने को मिलेगा, तो जो हमारे छत्तीसगढ़ के जितने भी ज़िले हैं ना उनके ऑफिशियल वेबसाइट में आप लोग चले जाइएगा तो उसका जो पर्यटन वाला भाग है वहाँ आपको ये सारा कुछ देखने को मिलेगा। जलप्रपात हो, नदी हो, कोई मंदिर हो, कोई पर्यटन स्थल हो, तो यहाँ से जो है अक्सर छोटा-छोटा क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है जो कई बार जो है बड़ा कठिन लगता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार के सुगम संचालन के लिए नियम कौन बनाता है? तो राज्य सरकार के सुगम संचालन के लिए मतलब सब कुछ ठीक-ठाक चले इसके लिए नियम कौन बनाता है? तो भाई इसके लिए नियम बनाते हैं राज्यपाल और मंत्रिपरिषद। राज्यपाल और मंत्रिपरिषद द्वारा नियम बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले में बॉक्साइट के भंडार नहीं है? कहाँ पर बॉक्साइट नहीं पाया जाता है ये आप लोगों को बताना है। सरगुजा में तो मिलता ही है भाई। आ, उसके बाद देखिएगा कांकेर और कबीरधाम में भी कुछ कुछ मात्रा में बॉक्साइट के भंडार देखने को मिले हैं, लेकिन जो राजनांदगांव है यहाँ से बॉक्साइट का अभी तक कोई भी भंडार प्राप्त नहीं हो सका है। ध्यान रखेंगे कांकेर में भी कुछ मात्रा में जो है बॉक्साइट उपलब्ध है। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में किस स्थान पर रावघाट माइंस है जो खनिज उत्पादन का प्रमुख केंद्र है? लौह अयस्क यहाँ से उत्खनित किया जाता है ना, तो ये कहाँ पर है भाई? कांकेर जिले में है रावघाट। अभी जो रावघाट है यहाँ से भिलाई स्टील प्लांट को लौह अयस्क उपलब्ध करवाया जा रहा है। जो भिलाई स्टील प्लांट था इसको पहले दलीराजहरा से लौह अयस्क उपलब्ध कराया जाता था, वहाँ पर जो है लौह अयस्क समाप्त हो गया तो अब रावघाट खदान से जाता है। अगला क्वेश्चन है जो कि इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित अनमोल राठी और हर्ष अग्रवाल को किस कारण यह सम्मान मिला है? तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार तो 2020 में इनको ये पुरस्कार मिला। तो अनमोल राठी और हर्ष अग्रवाल इनको ना इनोवेशन के लिए यह पुरस्कार मिला है। इनोवेशन मतलब इन्होंने कोई चीज़ बनाई थी उसके लिए इनको दिया गया है यह सम्मान। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए और किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।